कौन नहीं चाहता कि मैं एक ऐसी recipe बनाऊं जिसे बनाने में कोई झंझट भी ना हो और बच्चे भी उसे बहुत पसंद करें और जिससे पेट भी भर जाए और मन भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ऐसी recipe जिसे बनाने में गैस को भी जलाना नहीं पड़ेगा। बट उससे पहले NAMASKAR दोस्तों, मैं हूं खुशबू कनौजिया। मैं अपने चैनल GharkaZaikaWithKhushbu में आपका स्वागत करती हूं। और आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक और अपने फ्रेंड फैमिली में शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की recipe. तो इसके लिए हम एक बाउल लेंगे और बाउल में ऐड करेंगे कटा हुआ प्याज, जो कि बहुत ही फाइन चॉप किया हुआ है। जैसा कि देखिए, सेम बहुत ही चॉप किया हुआ फाइन। मैं इसे बाउल में ट्रांसफ़र कर देती हूँ और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी चॉप किया हुआ ग्रीन चिली। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी रोस्टेड रेड चिल्ली। मैंने इसे आग पे भून लिया है। और फिर मैं इसमें ऐड करूँगी ऑयल, सरसों का तेल ही यूज करिएगा आप इसमें। फिर मैं इसमें ऐड करूँगी लेमन और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैं ये सारे इंग्रेडिएंट्स को वीडियो के लास्ट में लिख दिया है, आप वहाँ से चेक कर लीजिएगा। अब आप कहिएगा कि खुशबू आपने तो इसमें नमक ऐड किया ही नहीं, तो ये अच्छा Kaise लगेगा खाने में। तो वेट कीजिए ना, मैं बताती हूँ ना आपको। इसमें नमक आप जस्ट मत ऐड करिएगा, जब आपको इसको खाना होगा तभी आप इसमें नमक ऐड करिएगा। तो मैं यहाँ पर एक बाउल में निकाल लेती हूँ और बाकी को साइड में रख देती हूँ। अब मैं इसमें नमक ऐड करूँगी। तो मैं यहाँ पे सादा नमक नहीं, ब्लैक सॉल्ट यूज कर रही हूँ और फिर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देती हूँ।
लीजिए, तैयार है प्याज की कतरा रेसिपी। अब इसे आप किस चीज़ के साथ खाना पसंद करिएगा? आप इसे खाइएगा रोटी के साथ। ये रोटी के साथ खाने में बहुत ही मज़ेदार लगता है। आप इसको साथ अगर रोटी खाइएगा ना तो आप दो के जगह पे चार रोटी खा लीजिएगा। तो चलिए मैं इसे सर्व करती हूँ। तो मैं यहाँ पर दो रोटी ली हूँ और इसमें ऐड करूँगी कतरा। और ऊपर से गार्निश करूँगी रेड चिली पाउडर से
और ग्रीन चिली और लेमन से। तो तैयार है। तो आप इसकी recipe की इंग्रेडिएंट्स को भी जल्दी से नोट कर लीजिए। इंग्रेडिएंट्स है
अब मैं आपको ये रेसिपी चख कर बताती हूँ कि ये कैसा बना है। देखिए, ये रोटी जानते हैं सुबह का है, फिर भी ये कितना सॉफ्ट है। अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। वाह, ये रेसिपी खाने में बहुत ही मज़ा आया। ये डिश थोड़ा चटपटा, थोड़ा नमकीन, थोड़ा तीखापन लग रहा है।
इसे बनाने में कोई झंझट भी नहीं लगा और बिना गैस जलाए ही भी ये बन गया। तो मैं आपसे उम्मीद करूँगी कि आप इसे एक बार अपने घर पर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलिए। तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जब तक खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए और आसपास सफाई बनाए रखिए।
Thank you, thank you for watching, take care and NAMASKAR.